Alauddin khilji की मृत्यु के बाद में दिल्ली सल्तनत में किस प्रकार की उठापटक हुई, कैसे Alauddin khilji के बेटों को गिरफ्तार किया जा रहा है, उनकी आंखें फोड़ी जा रही हैं। Alauddin khilji के बाद जो और आगे के शासक बने उसमें ऐसे ऐसे शासक भी आए जो नंगे होकर दरबार में आया करते थे, वस्त्र, औरतों के वस्त्र पहनकर दरबार में आया करते थे, दरबार में नंगे होकर दौड़ लगाया करते थे। इसके अलावा जब दिल्ली सल्तनत में इस प्रकार की अव्यवस्था हुई थी तो इसका फायदा जैसलमेर वालों ने कैसे उठाया। जैसलमेर वाले वापस स्वतंत्र हो गए, जैसलमेर रियासत, लेकिन बाद में उनको फिर से दिल्ली सल्तनत के साथ में संघर्ष करना पड़ा और उसका परिणाम सामने आया जैसलमेर के दूसरे शाके के रूप में। तो इस वीडियो में हम दो विषय पर चर्चा करेंगे, दोनों को एक दूसरे से लिंक करते हुए चर्चा करेंगे कि किस प्रकार से जब जैसलमेर में पहला शाका हो गया था, जैसलमेर Alauddin khilji के अधिकार में आ गया था, तो Alauddin khilji की मृत्यु के बाद जो अव्यवस्थाएं उत्पन्न हुई दिल्ली सल्तनत में, उन अव्यवस्थाओं का फायदा उठाकर कैसे जैसलमेर वाले स्वतंत्र हो गए, किस प्रकार से दिल्ली में राजनीति चल रही थी। बाद में फिर जब खिलजी वंश समाप्त हुआ और तुगलक वंश आ गया, तो फिर इस तुगलक वंश के साथ में जैसलमेर वालों को फिर से संघर्ष करना पड़ा और जिसका परिणाम सामने आया जैसलमेर के दूसरे शाके के रूप में। तो यह हमारा जैसलमेर रियासत के इतिहास से संबंधित सीरीज का पार्ट फोर्थ है। मैं raman bhardwaj, आइए शुरू करते हैं। इससे पहले जैसलमेर रियासत के पिछले वीडियो में हम यहां तक चर्चा कर चुके थे कि Alauddin khilji के शासनकाल में सन 1312-1313 ईस्वी के लगभग जैसलमेर का पहला शाका हुआ था, जिसमें जैसलमेर के शासक रावल मूलराज और उनके भाई रतन सिंह के साथ में बहुत सारे योद्धाओं ने केसरिया कर लिया था, मतलब युद्ध भूमि में लड़ते हुए वो मृत्यु को प्राप्त हुए थे। और जैसलमेर के दुर्ग के अंदर महिलाओं ने जौहर कर लिया था, मतलब वो जिंदा अग्नि में कूद गई थी, अपने प्राणों का बलिदान उन्होंने दे दिया था। तो ये जैसलमेर का पहला शाका था जो अनुमानित समय जिसका था 1312-1313 ईस्वी के लगभग में, और इस समय Alauddin khilji का जैसलमेर पर अधिकार हो गया था। यहां तक मैं आपके साथ में चर्चा कर चुका हूं। अब जैसलमेर का दूसरा शाका होने के लिए यह जरूरी है कि वो जैसलमेर रियासत जो अब दिल्ली के अधीन हो चुकी है, अलाउद्दीन खिलजी का अधिकार हो गया है, तो वो जैसलमेर रियासत अब पहले तो स्वतंत्र हो, क्योंकि शाका तो तभी होगा ना जब आप शत्रु के साथ में युद्ध करोगे, और युद्ध तब करोगे जब पहले आप स्वतंत्र करो देश को। तो पहले जैसलमेर रियासत का स्वतंत्र होना जरूरी है। अब स्वतंत्र जब वो होंगे तो फिर वहां के शासक अब दिल्ली सल्तनत से फिर से युद्ध करेंगे। अब जैसलमेर रियासत स्वतंत्र कैसे हुई, इसके लिए हमको दिल्ली की अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु के बाद में सन 1316 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु हुई थी, 4 या 5 जनवरी 1316 ईस्वी। दरअसल 4 जनवरी की रात को देर लेट नाइट उसकी मृत्यु हुई थी। तो 1316 से और 1320 ईस्वी के दौरान अब जो दिल्ली सल्तनत में अव्यवस्था पैदा हुई, जिसमें दिल्ली वालों ने ऐसे ऐसे शासक भी देखे जो नंगे होकर दरबार में दौड़ते थे, तो इस व्यवस्था अव्यवस्था का फायदा बहुत सारी रियासतों ने उठाया और उन्हीं रियासतों में से जैसलमेर भी एक रियासत थी। अब हालांकि हमारा विषय जैसलमेर रियासत है तो हम जैसलमेर रियासत के संबंध में ही बात करेंगे, लेकिन पहले दिल्ली रियासत के, दिल्ली सल्तनत की उस अव्यवस्था के बारे में बात करें। तो दिल्ली की ओर चलते हैं। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु हुई थी 1316 ईस्वी में, मैंने बताया 4 या 5 जनवरी 1316 ईस्वी को, और उसकी मृत्यु के बाद में बहुत अव्यवस्थाएं फैली। जो उसके दरबारी थे या प्रभावशाली जो लोग थे वो अपने आप को अगला सुल्तान बनाने की फिराक में थे, लेकिन ये सब इतना आसान नहीं होता। लेकिन फिर भी एक जो व्यक्ति था, अलाउद्दीन खिलजी का एक दास था जिसका नाम था मलिक काफूर। ये वही मलिक काफूर है जो जिसको अलाउद्दीन खिलजी की सेना गुजरात से बंदी बनाकर लाई थी 1299 ईस्वी में। जब अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी सेना गुजरात अभियान के लिए भेजी थी बारह सौ अठानवे निन्यानवे में अलुग खां और नुसरत खां के नेतृत्व में, तो यही नुसरत खां जो है ये इस मलिक काफूर को बंदी बनाकर लाया था वहां से। ये एक हिजड़ा था, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी की नजरों में इसका बहुत महत्व था और सल्तनत काल में अलाउद्दीन खिलजी के समय इसका बहुत प्रभाव हुआ करता था। ये एक मिलिट्री कमांडर था और अलाउद्दीन खिलजी की ओर से इसने बहुत सारे अभियान भी चलाए थे और दक्षिण भारत में अलाउद्दीन खिलजी का जो राज्य विस्तार हुआ था उसमें इसी मलिक काफूर का बहुत महत्व, इंपॉर्टेंट रोल था। इस मलिक काफूर को हजार दिनारी कहा जाता था, क्योंकि ऐसा कहा जाता है इसके संबंध में इसका जो ओरिजिनल ऑनर था, ओरिजिनल जो मालिक था ख्वाजा, उसने इसको हजार दिनार में खरीदा था, इसलिए इसको हजार दिनारी कहा जाता था। तो इस मलिक काफूर ने अलाउद्दीन खिलजी के मृत्यु के बाद दिल्ली सल्तनत की राजनीति को बहुत ज्यादा प्रभावित किया और उसका परिणाम यह हुआ इसकी खुद की भी मृत्यु हो गई। तो थोड़ा सा हम अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु से 2-3 साल पीछे की ओर चलते हैं। तो बात है 1313-1314 ईस्वी के आसपास की। उस समय अलाउद्दीन खिलजी के बीमार होने की सूचना जब चारों तरफ फैली तो वो मिलिट्री कमांडर अब जो अपने आप को सुल्तान बनाने की सोच रहे हैं या अपना प्रभाव बढ़ाने की सोच रहे हैं, तो वो यही सोचेंगे कि इस समय उनको दिल्ली में होना चाहिए। जब सुल्तान मरे तो वो दिल्ली में उपस्थित हो ताकि अपना प्रभाव बढ़ाया जा सके। ये जब बीमार होने की खबर फैली तो उस समय मलिक काफूर देवगिरी में था। देवगिरी जो वर्तमान में महाराष्ट्र में आता है, वहां का इसको कमांडर बनाया हुआ था, सूबेदार बनाया हुआ था। 1313 से और 1314-15 ईस्वी के आसपास तक ये वहां का कमांडर रहा था। लेकिन जब Alauddin khilji के बीमार होने की खबर फैली तो ये दिल्ली में आ गया और दिल्ली में इसने राजनीति को प्रभाव प्रभावित किया। Alauddin khilji से कहकर इसने कुछ संस्थाओं को खत्म कराया जो इसको ऐसा लगता था कि Alauddin khilji की मृत्यु के बाद ये मेरा विरोध कर सकते हैं, उन संस्थाओं को खत्म करवाया। Alauddin khilji से कहकर अपने चहेते लोगों को प्रभावशाली पदों पर इसने बैठवाया। और बाद में जब 1316 ईस्वी में Alauddin khilji की मृत्यु हुई, अब हालांकि मृत्यु कैसे हुई इसके संबंध में अलग अलग थ्योरीज हैं, लेकिन जैसा बर्नी ये कहता है, एक इतिहासकार हुआ है बर्नी, जिसने फिरोज शाह तुगलक के समय एक किताब लिखी थी, तारीख फिरोज शाही, तारीख है फिरोज शाही। तो बर्नी ये कहता है कि Alauddin khilji, जैसा उसने लोगों से सुना, वो ये कहता है लोगों के कहे अनुसार Alauddin khilji की जो मृत्यु है, जो हत्या है, वो मलिक काफूर के द्वारा करवाई गई थी। खैर जैसे भी हुई हो, Alauddin khilji की जब मृत्यु हुई तो मलिक काफूर ने उसके अल्पवयस्क बेटे, अल्पवयस्क का मतलब समझ में आ रहा है ना, जो बालक है, अब जो बालक है उसकी अपनी खुद की तो कोई राजनीतिक समझ होगी नहीं, तो राजनीतिक समझ किसकी चलेगी, वो जो उसका संरक्षक बनेगा। तो मलिक काफूर ने Alauddin khilji के बेटे शहाबुद्दीन उमर को अल्पवयस्क अल्पवयस्क सुल्तान बनवा दिया और स्वयं बन गया उसका संरक्षक। ये संरक्षक की क्या थ्योरी होती है मैं अभी थोड़ा सा आपको समझाऊंगा, लेकिन थोड़ा सा इस विषय पर आपका ध्यान और आकर्षित करूं कि Alauddin khilji के और जो बेटे थे उनको इसी मलिक काफूर ने राज्य के अधिकार से वंचित करवा दिया। समझना कितनी गहरी पॉलिटिक्स हो रही है, राज्य के अधिकार से वंचित करा दिया और आंखें फुड़वा दी बाद में। Alauddin khilji का जो बेटा था खिज्र खां, ध्यान करो ये खिज्र का वही था जिसको Alauddin khilji ने चित्तौड़ की बागडोर सौंपी थी। जब 1303 ईस्वी में Alauddin khilji ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था, वहां के शासक थे रावल रतन सिंह, और Alauddin khilji ने जब जीत लिया था वहां पर रानी पद्मिनी के नेतृत्व में महिलाओं ने जौहर कर लिया था, अग्नि में वो कूद गई थी हजारों की संख्या में। तो इस चित्तौड़ को जीतने के बाद Alauddin khilji ने अपने बेटे खिज्र खां को वो चित्तौड़ सौंप दिया था और उसका नाम खिजराबाद रखा था, खिज्र खां के नाम पर ही। तो Alauddin khilji की नजर में खिज्र खां का कुछ प्रभाव तो था ही, लेकिन मलिक काफूर ने इन दोनों को राज्य के अधिकार से वंचित करवाया। Alauddin khilji ने अपने जीते जी ना तो खिजर खां को और ना अपने बेटे सादी खां को उत्तराधिकारी घोषित किया। यहां तक कि जब Alauddin khilji की मृत्यु हुई तो मलिक काफूर ने इन दोनों को ग्वालियर के दुर्ग में बंदी करवा दिया, ग्वालियर में बंद करवा दिया और इन दोनों की आंखें निकलवा ली, जिंदा इन दोनों की आंखें निकलवा ली। इसके अलावा Alauddin khilji का जो एक बेटा था मुबारक खां, जो आगे चलकर अब मुबारक शाह के नाम से, मुबारक शाह खिलजी के नाम से अगला सुल्तान बनेगा, तो इसी मलिक काफूर ने उस मुबारक खां को भी बंदी बनवा लिया था। लेकिन उस मुबारक खां को मारने के लिए जब Alauddin khilji मलिक काफूर ने अपने कुछ सैनिक भेजे, समझना इस बात को, फिर से बोलता हूं, मुबारक खां को भी बंदी बनवा लिया था, Alauddin khilji का बेटा था। बंदी किसने बनाया? मलिक काफूर ने बंदी बनवा लिया। और इस मुबारक खां को मारने के लिए जब कुछ सैनिक भेजे तो मुबारक खां ने उनको लालच देकर या जैसे भी अपनी ओर मिला लिया और मिलाकर इसी मलिक काफूर की हत्या करवा दी और स्वयं अगला संरक्षक बन गया। तो वापस से मैं उस संरक्षक वाली कहानी पर आता हूं, पॉइंट पर आता हूं और फिर इस विषय को आगे बढ़ाता हूं। तो मलिक काफूर ने क्या किया, शहाबुद्दीन उमर को, Alauddin khilji के बेटे शहाबुद्दीन उमर को अगला सुल्तान बनाया और स्वयं उसका संरक्षक बन गया। संरक्षक बनने के पीछे जो मा, मानसिकता होती थी वो ये होती थी कि अवसर मिलने पर इस सुल्तान की हत्या कर दी जाए, जो एक बालक है जिसकी खुद की कोई राजनीतिक समझ नहीं है, उसकी हत्या कर दी जाए और स्वयं अपने आप को अगला सुल्तान बना दिया जाए। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि साहब वो बालक तो छोटा है, उसकी हत्या करने में क्या दिक्कत है, उसको तो मार दो, कभी भी मारा जा सकता है। ऐसे नहीं, दरअसल क्या होता है, जो दरबारी होते हैं या जो प्रभावी लोग होते हैं या जो व्यवस्थाओं में पहले से सेट हैं लोग, अगर आप सीधे सुल्तान को मार देते हो तो या तो आप बहुत ज्यादा ताकतवर होने चाहिए जो ऐसा कर सको, और अगर आप ताकतवर नहीं हो तो वो दरबारी, वो प्रभावशाली लोग आपका विरोध करेंगे, आपके विरुद्ध विद्रोह कर देंगे और आपकी हत्या कर दी जाएगी। जैसा एक एग्जाम्पल आपके समक्ष रखता हूं, जब गुलाम वंश आरंभ हुआ था 1290 में, जब सॉरी 1206 ईस्वी में जब कुतुबुद्दीन ऐबक शासक बना था, तभी से गुलाम वंश की हम शुरुआत मानते हैं भारत में। तो इसी गुलाम वंश का जो अंतिम शासक था क्यूमर्स, तो क्यूमर्स एक बालक था और जलालुद्दीन खिलजी उस समय क्यूमर्स का संरक्षक बन गया। उसने कुछ समय तक दरबारियों को अपने फेवर में लिया और फेवर में लेने के बाद क्या किया, क्यूमर्स की हत्या कर दी और स्वयं अगला शासक बन गया। तो मलिक काफूर के दिमाग में भी यही बातें चल रही थी कि उसने एक बालक अल्पवयस्क को अगला सुल्तान बनाया और स्वयं उसका संरक्षक बन गया। लेकिन वो अगला शासक बनता उससे पहले ही मुबारक खां ने उसके भेजे हुए सैनिकों को अपनी ओर मिलाकर उसकी हत्या कर दी मलिक काफूर की, और वो स्वयं उस बालक का मतलब शहाबुद्दीन उमर का संरक्षक बन गया।
उसने दरबारियों को अपनी तरफ मिलाया, प्रभावशाली लोगों को अपनी तरफ मिलाया, जो व्यवस्था में जो लोग ऊंचे पदों पर बैठे हुए थे उनको अपनी तरफ मिलाया, सबको फेवर में लिया। और फेवर में लेने के बाद उस सुल्तान के लात मारी, ठोकर मारी शहाबुद्दीन उमर के, उसको ग्वालियर के दुर्ग में बंद करा दिया और वहां पर उसकी आंखें निकलवा दी गई और स्वयं मुबारक खां अगला सुल्तान बन गया मुबारक शाह खिलजी के नाम से। अब ये मुबारक शाह खिलजी वो है जिसके संबंध में बर्नी ने यह लिखा है कि ये दरबार में अपने दरबारियों के बीच में नंगा होकर दौड़ लगाया करता था। इसको इतिहास में एक विलासी शासक कहा गया है। अब वो तो आप समझ ही सकते हो भाई, जो शासक दरबार में नंगा आएगा, दरबारियों के बीच में नंगा होकर दौड़ लगाएगा, नंगे महिलाएं और पुरुषों की संगत उसको ज्यादा पसंद थी, तो उसका राज्य संचालन पर ध्यान कैसे चलेगा? और ऐसे में तो अव्यवस्था फैलेगी फैलेगी। एक तो पहले से ही Alauddin khilji की मृत्यु के बाद इतनी राजनीतिक अस्थिरता हो रही है, अव्यवस्था फैल रही है, फिर दूसरा सोने पे सुहागा यह है कि शासक भी अब ऐसा आ गया जो नंगा है, नंगा होकर दौड़ लगा रहा है, दरबार में नंगा आ रहा है, महिलाओं के कपड़े पहनकर आ रहा है। तो ऐसे में राज्य इस तरीके से राज्य नहीं चलता। और इन्हीं अव्यवस्थाओं का फायदा उठाया बहुत सारी रियासतों ने। अब हालांकि हमारा विषय तो जैसलमेर रियासत है, तो जैसलमेर रियासत ने भी फायदा उठाया। वो जैसलमेर रियासत जहां के शासक मूल राज के समय जैसलमेर का शाका हुआ था, तो मूल राज के जो पुत्र थे, रावल मूल राज के पुत्र रावल दूदा और रावल दूदा के भाई त्रिलोक सिंह, इन्होंने जैसलमेर राज्य को स्वतंत्र कर लिया और स्वतंत्र करने के बाद फिर से अब भाटियों का जैसलमेर पर अधिकार हो गया। तो अब यह बात ध्यान रखना, अब जब दूसरा शाखा होने वाला है तो अब जैसलमेर के शासक कौन? रावल दूदा। इसमें रावल दूदा केसरिया करेंगे और उनके भाई का नाम ध्यान रखना, यह भी पूछ लिया जाता है, त्रिलोक सिंह। तो रावल दूदा और त्रिलोक सिंह के नेतृत्व में योद्धा केसरिया करेंगे। रावल दूदा का जो कार्यकाल आता है वो आता है 1319 से और 1331 ईस्वी तक का। अब आप समझ सकते हैं कि 1319 के समय उन्होंने जैसलमेर रियासत को स्वतंत्र कराया होगा, तभी 1319 से 1331 ईस्वी तक का उनका समय है। हालांकि इस समय में थोड़ा सा बदलाव हो सकता है, ये रेंज आगे या पीछे हो सकती है। अब 1319 के समय क्यों? क्योंकि इस समय दिल्ली में राजनीतिक अस्थिरता चल रही थी। शासक कौन था इस समय दिल्ली का? मुबारक शाह खिलजी। तो यह भी अब सवाल बनता है कि जैसलमेर रियासत का जब पहला शाखा हुआ तब शासक कौन था? Alauddin khilji था। और पहले शाके के बाद जब जैसलमेर रियासत को स्वतंत्र करा लिया गया उस समय दिल्ली का शासक कौन था? उस समय था मुबारक शाह खिलजी। और किसने स्वतंत्र कराया? तो जैसलमेर के शासक थे रावल दूदा। रावल दूदा के पिता, हालांकि पिता माता के बारे में कम ही सवाल पूछे जाते हैं, फिर भी कौन थे पिता रावल दूदा के? रावल मूलराज। वापस एक बार थोड़ा सा दिल्ली पर ध्यान केंद्रित करते हैं, क्योंकि अब दूसरा जो शाखा होगा उस दूसरे शाखे के समय को लेकर थोड़ा काफी गड़बड़ है।
क्योंकि मैं जिस शासक का अभी रावल दूदा का जो कार्यकाल बताऊंगा 1319 से 1331 में बता रहा हूं। किताबों में यह पढ़ने को मिलता है कि इस समय दिल्ली के शासक थे फिरोज शाह तुगलक और उनके समय रावल दूदा को लड़ना पड़ा, जबकि हम जानते हैं फिरोज शाह तुगलक का शासनकाल तो 1351 से 1388 तक था। तो सारे विषय को मैं क्लियर करूंगा, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। वापस दिल्ली की तरफ हम अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। तो मुबारक शाह खिलजी बन गया। एक तो उसके चरित्र के कारण, बुरे चरित्र के कारण अव्यवस्था फैली। दूसरा उसने क्या किया, स्वयं को खलीफा घोषित कर दिया। अब खलीफा क्या, भाई हम ये जानते हैं इस्लाम धर्म में मोहम्मद जो हैं वो पैगंबर थे, मतलब धरती पर वो अल्लाह के प्रतिनिधि थे और अल्लाह का संदेश वो लेकर आए थे। उनके जो उत्तराधिकारी हुए थे वो खलीफा थे। खलीफा का मतलब ये हो गया कि अब मोहम्मद पैगंबर के बाद में, उनकी मृत्यु के बाद में जो उनके उत्तराधिकारी हैं, अब वो दुनिया भर के जितने भी इस्लामिक लोग हैं, जो मुसलमान हैं, उनके धार्मिक नेता हैं। तो बहुत एक सम्मान का पद होता था, बहुत गरिमा का पद होता था और मुसलमानों के लिए बहुत निष्ठा का पद होता था ये खलीफा का। अब एक ऐसा व्यक्ति जिसका चरित्र सही नहीं है, वो अपने आप को खलीफा अगर बना रहा है, खलीफा घोषित कर रहा है, तो ऐसे में जनता की भी उसके प्रति नाराजगी हो रही थी और बाकी के जो उसके सैन्य कमांडर हैं उनके मन में भी नाराजगी हो रही थी। तो इसी मुबारक शाह की उसके एक गुलाम ने हत्या कर दी। एक गुलाम था जिसका नाम था मुबारक हसन, और इस मुबारक हसन को दरअसल ये एक हिजड़ा था मुबारक हसन, और इसको खुसरो शाह या खुसरो खां की उपाधि दी थी इसी ने। समझ में आ रही बात? मैं फिर से बोलता हूं, मुबारक शाह खिलजी का एक गुलाम था, उस गुलाम का नाम था मुबारक हसन। इस मुबारक हसन को खुसरो खां की उपाधि दी थी मुबारक शाह खिलजी ने। इसका काफी प्रभाव हुआ करता था मुबारक शाह खिलजी के समय, और इसने अवसर पाकर अपने सुल्तान मुबारक शाह खिलजी की हत्या कर दी और स्वयं अगला सुल्तान बन गया। अगला सुल्तान बना तो इसने अपने आप को खलीफा नहीं कहा, इसने अपने आप को कहा खलीफा का प्रतिनिधि। लेकिन जब ये शासक बना, इसके संबंध में बताया जाता है ये पहले हिंदू था लेकिन बाद में ये मुस्लिम हो गया था। तो जब ये शासन कर रहा था, कुछ समय किया था इसने भी, तो जब ये शासन कर रहा था तो इसके जो विरोधी थे उन्होंने नारा दिया कि भैया इसके कारण इस्लाम खतरे में है, इसके कारण इस्लाम को हानि हो रही है, तो इसकी हत्या करा दी गई। और इसकी हत्या किसके द्वारा की गई? उस समय का उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत का गवर्नर था, यह क्षेत्र वर्तमान में पाकिस्तान में आता है, और वहां का जो गवर्नर था वो था गाजी मलिक। गाजी मलिक आया, दिल्ली में आया अपनी सेना लेकर, खुसरो खां की हत्या करा दी गई और हत्या करने के बाद 1320 ईस्वी में वो स्वयं अगला सुल्तान बना और गियासुद्दीन तुगलक के नाम से वो अगला सुल्तान बना। तो खिलजी वंश खत्म और तुगलक वंश की शुरुआत हो गई। और ये तुगलक वंश जो रहा ये 1320 से और 1414 ईस्वी तक रहा। और ध्यान रखना, दिल्ली में जितने भी सल्तनत काल में जितने भी वंश हुए हैं, भाई इनका क्रम मैं बता देता हूं। सबसे पहले गुलाम वंश रहा 1206 से और 1290 ईस्वी तक। गुलाम गए, गुलाम के बाद कौन आए? खिलजी, 1290 से और 1320 ईस्वी तक। खिलजी के बाद आए तुगलक 1320 से और 1414 ईस्वी तक। तुगलक के बाद आए सैयद वंश 1414 से और 1451 ईस्वी तक। और सैयद के बाद आए लोदी 1451 से और 1526 ईस्वी तक। और फिर 1526 में ये सल्तनत काल खत्म, मुगल आ गए थे और अब बाबर आ गया था और आगे के जो शासक हैं वो अपने आप को बादशाह कहते थे। तो ये बात भी आपको क्लियर हो गई होगी कि इस सल्तनत काल में जो शासक थे वो सुल्तान की उपाधि धारण करते थे और सुल्तान के कारण ही इनके राज्य को, इनके क्षेत्र को, इनके साम्राज्य को सल्तनत कहा गया। इसीलिए हम जब पढ़ते हैं तो एक बोलते हैं सल्तनत काल, उसका मतलब यही है। और अब जब सल्तनत काल जाएगी तो अब आ जाएंगे बादशाह, जिसको हम मुगल साम्राज्य बोलते हैं। कुछ बातें और ध्यान रख लेना, इस सल्तनत काल में सबसे लंबा जो वंश रहा, सबसे लंबा जिस वंश का शासन रहा वो था तुगलक वंश, और सबसे कम समय तक जिस वंश का शासन रहा वो था खिलजी वंश। उम्मीद है दिल्ली की ये सारी अव्यवस्था, सारी उठापटक बहुत अच्छे से समझ में आपको आ गई होगी और इसी उठापटक का फायदा आप जैसलमेर वालों ने उठाया। तो अब चलते हैं जैसलमेर की ओर। जैसलमेर रियासत के बारे में काफी चीजें मैं बता चुका। पहला शाखा, अब जैसलमेर का जो दूसरा शाखा हुआ उस पर ध्यान केंद्रित करो। जैसलमेर का दूसरा शाखा रावल दूदा के समय हुआ। रावल दूदा का शासनकाल 1319 से 1331 ईस्वी तक का है। और किताबों में यह पढ़ने को मिलता है, इतिहासकार ये कहते हैं कि जैसलमेर के दूसरे शाके के समय दिल्ली का जो सुल्तान था वो था फिरोज शाह तुगलक। अब ये बात समझ में नहीं आती भैया, माथा ठनक जाता है कि फिरोज शाह तुगलक कैसे आ गया यहां पर। भाई रावल दूदा का समय 1319 से 1331 है, जबकि हम जानते हैं दिल्ली में जो तुगलक वंश आया उस तुगलक वंश में पहला शासक गियासुद्दीन तुगलक था, जिसका शासनकाल 1320 से 1325 था। तो एक तो गियासुद्दीन तुगलक इसका समकालीन हो गया रावल दूदा का। गयासुद्दीन तुगलक जब मरा तो उसके बाद बना मुहम्मद बिन तुगलक, जो 1325 से और 1351 ईस्वी तक शासक रहा। मोहम्मद बिन तुगलक जिसको विद्वान मूर्ख कहा जाता है, उसकी भी बड़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है, मैं बताऊंगा किसी और वीडियो में बताऊंगा। तो मोहम्मद बिन तुगलक के भी समकालीन रहा ये रावल दूदा। इसके अलावा मोहम्मद बिन तुगलक जब मरा बारह सौ सॉरी तेरह सौ इक्यावन ईस्वी में, तो तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी तक फिरोज शाह तुगलक रहा। तो फिरोज शाह तुगलक और जैसलमेर के शासक रावल दूदा का तो कहीं मेल ही नहीं होता भाई, दोनों एक दूसरे के समकालीन है ही नहीं। रावल दूदा के समकालीन Delhi saltanate का शासक एक तो गियासुद्दीन तुगलक है, एक मोहम्मद बिन तुगलक है। तो फिर इतिहासकारों ने यह बात क्यों लिख दी कि दूसरे शाके के समय दिल्ली का शासक फिरोज शाह तुगलक था?
अब या तो रावल दूदा का समय सही नहीं है, या अगर रावल दूदा का समय अगर सही है तो फिर यह हो सकता है कि दिल्ली का जो शासक है मोहम्मद बिन तुगलक, उसके समय जैसलमेर पर आक्रमण करने के लिए सेना भेजी गई हो, लेकिन उस सेना का नेतृत्व फिरोज शाह को दिया गया हो। फिरोज शाह जो कि मोहम्मद बिन तुगलक का चाचा का लड़का था, जिसका नाम था फिरोज, और जब मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हुई थी तो इसी फिरोज को फिरोज शाह तुगलक के नाम से शासक बना दिया था। तो यह हो सकता है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने जैसलमेर पर आक्रमण करने के लिए जब यह सेना भेजी थी तो उस सेना का नेतृत्व फिरोज को दिया होगा, अपने चाचा के लड़के को दिया होगा, और इसी वजह से इतिहासकारों ने यह लिख दिया कि फिरोज शाह तुगलक के सामने युद्ध करते हुए जैसलमेर का यह दूसरा शाखा हुआ था। तो सारी बातें मैंने आपके समक्ष स्पष्ट कर दी। अब हालांकि कुछ और बातें आप ध्यान रख लेना, ये थोड़ी सी एक कहानी है जिसके संबंध में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में नहीं पूछा जाता, फिर भी बता देता हूं, रोचकता बनी रहती है विषय की, कि जब ये सेना आई, दिल्ली से ये सेना आई जैसलमेर पर वापस अधिकार करने के लिए, तो जैसलमेर के दुर्ग की काफी लंबे समय तक घेराबंदी रखी गई और रावल दूदा ने जैसलमेर के दुर्ग बंद रखे, क्योंकि दिल्ली की सेना जो थी बड़ी थी, उसके मुकाबले जैसलमेर वालों की सेना छोटी थी। काफी समय तक ये दुर्ग की घेराबंदी रही, जिसकी वजह से दुर्ग के अंदर खाने और पीने के सामान की किल्लत होने लगी। अब जब खाने पीने के सामान की किल्लत हुई तो अब यह आवश्यक हो गया कि बाहर निकलकर केसरिया किया जाए, मतलब युद्ध किया जाए। तो बाहर खड़े फिरोज शाह, मतलब मोहम्मद बिन तुगलक के चाचा के लड़के, अगर उसके नेतृत्व में सेना आई थी, तो बाहर जो सेना थी उसका ध्यान भटकाने के लिए ऐसा बताया जाता है दुर्ग के अंदर से खाने पीने के सामान बाहर फेंके गए बहुत बड़ी संख्या में, ताकि ये मैसेज जाए कि दुर्ग में किसी भी प्रकार की खाने पीने के सामान की किल्लत नहीं है। तो ऐसा बताया जाता है कि वो सेना वापस लौटने लगी क्योंकि उनको बहुत लंबा समय हो गया था दुर्ग की घेराबंदी किए हुए। लेकिन एक व्यक्ति है जिसका नाम था भीमदेव, उसने कहा कि आपको केवल मूर्ख बनाने के लिए ऐसा किया जा रहा है, जबकि दुर्ग में वास्तव में खाने पीने के सामान की किल्लत हो रही है। और वो सेना वहीं डटी रही। उसके बाद फिर केसरिया करने का निर्णय लिया गया, महिलाओं ने जौहर किया, मतलब जिंदा अग्नि में कूद गई, और ये जैसलमेर का दूसरा शाखा हुआ। अब जैसलमेर रियासत से संबंधित कुछ और फैक्ट्स आप ध्यान रख लेना, फिर हम इस लेक्चर को समाप्त करते हैं और फिर अगले वीडियो में बात करेंगे जैसलमेर के तीसरे शाखे की, जिसको अर्ध शाखा कहा जाता है। इन्हीं के बाद के शासकों में एक शासक हुए थे घड़सी, जिनके द्वारा जैसलमेर में घड़सीसर तालाब बनाया गया। जैसलमेर में आप जाएंगे तो एक तालाब है घड़सीसर, उस तालाब का निर्माण कराया गया और घड़सी के द्वारा दिल्ली से समझौता कर लिया गया था, संधि की गई थी और जैसलमेर को वापस प्राप्त कर लिया गया था। मतलब दूसरे शाके के बाद जैसलमेर को वापस प्राप्त किया गया था घड़सी के शासनकाल के दौरान।
कुछ और बातें ध्यान रखना, जैसलमेर के जो शासक थे रावल लक्ष्मण सिंह, उनके द्वारा जैसलमेर में एक मंदिर बनाया गया था, लक्ष्मीनाथ जी का मंदिर। और लक्ष्मीनाथ जी के, लक्ष्मीनाथ जी को, लक्ष्मीनाथ मतलब विष्णु भगवान, भाई जो लक्ष्मी के नाथ हैं भगवान विष्णु, तो लक्ष्मीनाथ मंदिर बनाकर लक्ष्मीनाथ जी को उन्होंने अपना आराध्य देव माना। हालांकि इष्ट देव तो भगवान श्री कृष्ण हैं, मैंने जैसा आपको बताया कि भाटी यदुवंशी हैं, भगवान श्री कृष्ण के वंशज अपने आप को बताते हैं, तो इष्ट देव भगवान श्री कृष्ण हैं। लेकिन रावल लक्ष्मण सिंह के समय लक्ष्मीनाथ जी का दीवान मानकर स्वयं को वो शासन करते थे। कुछ फैक्ट्स और ध्यान रखिए कि इसी वंश के जो शासक थे लक्ष्मण सिंह के बाद बैर सिंह, उनके द्वारा रत्नेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया गया था जैसलमेर में। और इसके अतिरिक्त चाचक देव द्वितीय के नाम से जो शासक हुए थे उनके द्वारा गुजरात से जैन ग्रंथों का एक भंडार जैसलमेर में लाया गया था, बहुत बड़ी संख्या में। आचार्य जिनभद्र सूरी के निर्देशन में वो जैन भंडार वो गुजरात से जैसलमेर लेकर आए थे। अब आगे जो शासक हुए रावल लूणकर्ण, उनके समय जैसलमेर का अब वो ढाई शाखा होगा, उसकी हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।